दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं four P M news network पर डॉक्टर लक्ष्मण यादव का विश्लेषण। आज कई घटनाओं को एक साथ जोड़ते हुए uttar pradesh को समझने की कोशिश करेंगे कि क्या uttar pradesh में भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वह पूरी तरह से कानून व्यवस्था में फेल हो चुकी है और मुख्यमंत्री दूसरे राज्यों पर चुनावी दौरे पर हैं और उनके मंच पर नूंह हत्या का आरोपी दिख रहा है, उसके लिए वो चर्चा में है। फिर कभी-कभी इस बात के लिए चर्चा में है कि कोई मौलवी उनको राम राम बोल रहा है। मुख्यमंत्री Yogi adityanath मुख्यमंत्री की अपनी कुर्सी को साधने में लगे हैं या दिल्ली पर उनकी नजर है, ये अभी विद्वानों में इस बात पर मतभेद है, लेकिन इतना स्पष्ट हो गया है कि उनकी नजर uttar pradesh पर नहीं है। uttar pradesh में उनकी सरकार दलित, पिछड़े, माइनॉरिटी के विरोध में काम कर रही है, ये आम धारणा वहां के नागरिकों में बस चुकी है। सिलसिलेवार कुछ घटनाएं जो uttar pradesh में इस समय सबसे ज्यादा चर्चा में हैं, उसके साथ ये समझाने और बताने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई uttar pradesh की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार कानून व्यवस्था और भ्रष्टाचार के लिहाज से फेल हो चुकी है और क्या वो वंचित, शोषित, दलित, पिछड़ा, माइनॉरिटी विरोधी हो चुकी है। पता नहीं इस बात को कितना सेंट्रल मीडिया दिखाएगा या नहीं दिखाएगा कि एक बहुत बड़े अधिकारी की, जो मुख्यमंत्री Yogi adityanath के बहुत करीबी रहे, लोग उस पर चर्चा करने लग रहे हैं कि उनका नाम एक बहुत बड़ी चोरी में आ रहा है। न कोई जांच हुई, न कोई आरोपी पकड़ा गया। सुगबुगाहट हुई कि पचास करोड़ उनका पहाड़ पर कहीं घर कोठी उठी बनी है, वहां से पचास करोड़ चोरी हो गया। किसने चोरी की, कहां से पैसा आया, क्या हुआ, कुछ जांच हुई नहीं। फिर एक दिन उस अधिकारी का बयान आया, फिर उसके बाद सब चुप हो गए। एक पुराने अधिकारी ने आरोप लगाया, फिर माफी मांग ली। कुछ भी स्पष्ट नहीं हुआ कि हुआ क्या। कानून व्यवस्था का यह हाल है। कानपुर में एक छोटी सी वीडियो बना करके कुछ लोग ये आरोप लगा रहे हैं कि यूपी पुलिस रोज अवैध वसूली कर रही है, इससे हम त्रस्त आ गए हैं। ये वीडियो बना दी, पुलिस वाले का चेहरा उसमें दिखने लगा। पुलिस को जांच करनी चाहिए, यूपी पुलिस को जांच करनी चाहिए कि उसकी छवि की साख कैसे दांव पर है। अगर ये बातें मीडिया में जो आ रही है वो गलत हैं तो उसका स्पष्टीकरण दो, और सही है तो अपनी छवि और साख को बचा लें।
क्योंकि uttar pradesh में चर्चा में क्या है कि सरकार फेल हो रही है और अधिकारियों को काम पर लगा दिया गया है, और यह आरोप विपक्ष भी लगा रहा है। जैसे एक प्रकरण जो सबसे ज्यादा चर्चा में है वहां से शुरू करते हैं, इसको और समझने की कोशिश करते हैं। uttar pradesh की कई इलाके, वहां पर जाने कितनी बार बुलडोजर यह कह के चला दिया गया कि नक्शा पास नहीं था। विपक्ष ये कहता रह गया कि नक्शा तो बहुत ज्यादा तादाद में पूरे प्रदेश में लोगों का पास नहीं है। कभी किसी खेती वाली जमीन पर घर बना लिया किसी ने, तो किसी सरकारी खाली पड़ी जमीन पर किसी ने घर बना लिया, लेकिन बुलडोजर चल गया, बुलडोजर चल गया इस बात को लेकर के, लेकिन सब पर नहीं चला। uttar pradesh में एक जिला है फर्रुखाबाद। फर्रुखाबाद में तीस साल पुरानी लोगों के आवास बने हुए हैं। आवास किस जमीन पर हैं, इसको लेकर के विवाद है। मीडिया में छपी खबरों के मुताबिक वो जमीन एक प्लांट को दी गई थी, सरकार की एक तरह से थी, प्लांट को दे दी गई। अब कैसी सरकार की थी, ऊसर बंजर थी, आबादी की जमीन थी या पट्टे की जमीन थी। uttar pradesh में जब आदरणीय mayawati जी का शासनकाल था तो सरकारी पड़ी जमीन पर उन दलितों, वंचितों, शोषितों को पट्टा करा दिया गया जिनके पास एक इंच जमीन नहीं। और जमीन का सवाल बहुत पुराना है इस देश में। जो जमीन को जोते बोए वो जमीन का मालिक होए, जो जमीन सरकारी है वो जमीन हमारी है। जमीन के बिना आप कल्पना करिए, किसी के पास सैकड़ों एकड़, हजारों एकड़ जमीन और एक बहुत बड़ी आबादी जिसके पास एक इंच जमीन नहीं। और अब जो वो जमीनें खाली पड़ी तो आप uttar pradesh के किसी गांव में चले जाइए, आबादी की जमीनों पर लोग घर बना लेते हैं। फिर सरकार कोई नीति उति बनाती है, उसको कहीं से सेटलमेंट कर देती है कि बने बनाए घर न तोड़े जाएं, लेकिन कुछ उसका रास्ता ऐसा निकाला जाए कि अवैध कब्जा भी न रहे। लेकिन फर्रुखाबाद के दर्जनों मकान कई बुलडोजर लगाकर ध्वस्त कर दिए गए। उनमें अधिकांश मकान के बारे में यह खबर आ रही है कि वो वंचित शोषित समाज के थे, बहुजन समाज के थे, ओ बी सी या दलित परिवार के थे। क्या तीस साल से अगर कोई मकान बना लेता है तो उस मकान को सरकार यूं ही ध्वस्त कर सकती है? रोते बिलखते सामानों को कूड़े में तब्दील होते लोग चुपचाप तमाशा देखने को मजबूर कर दिए गए।
घर बना, तीस साल रहे, जो बच्चे उस घर में पैदा हुए होंगे, किसी की शादी उसी घर में हुई होगी, बूढ़े माँ बाप का इलाज उसी घर में रहा होगा, किसी कोने कोई छोटा सा बच्चा दिया जला के या लालटेन या बल्ब की रोशनी में अपना भविष्य सुधारने की पढ़ाई कर रहा होगा, कोई बच्चा खेल रहा होगा, कोई महिला खाना बना रही होगी, कोई बच्ची पढ़ रही होगी। और सबने अपने घरों को टूटते हुए देखा, बिलखते हुए कहा कि हमारे बच्चों की हाय लगे तुम्हें। और इसीलिए विपक्ष ने इस सवाल को उठाया। Akhilesh Yadav ने कहा कि जिन्होंने घर बसाया नहीं उन्हें घर बनाना भी नहीं आता, घर गिराना आता है। सरकार और पुलिस का पक्ष यह है कि जमीन आपकी नहीं थी, हमने घर गिरा के खाली करा दिया। क्या uttar pradesh के उन घरों पर भी बुलडोजर चलेगा जिनका ताल्लुक किसी न किसी रूप में सत्ताधारी खेमे से है? अब जब मैं किसी न किसी रूप से कह रहा हूं तो उसमें आप जो जो फिट कर सकते हैं करते जाइए। राजनीतिक दल से फिट करिए, नेता का घर है क्या? जाति फिट करिए, मुख्यमंत्री की जाति है क्या? और जब मैं जाति कहूं तो फिर नाराज मत होइएगा। योगी होने के बाद भी लोग अपनी जाति बताते हैं, जाति के नाम पर बांटते हैं, जाति के नाम पर सारी राजनीति करते हैं। उनके घरों को नक्शा चेक करके कितने गांवों में गिराया गया जिनका ताल्लुक सत्ता और ताकत से है, जो कमजोर हैं, शोषित हैं, वंचित हैं, उनके घरों को कागज देख करके गिरा दिया जाए। बशीर बद्र ने एक शेर लिखा था कि लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। उजाड़ दिया। uttar pradesh इसलिए सुर्खियों में है। uttar pradesh इसलिए सुर्खियों में है क्योंकि बुलडोजर इतना चलाया कि बुलडोजर को न्याय का प्रतीक बनाकर चला दिया जाए। किसी पर आरोप लगा, बुलडोजर चला के घर गिरा दो। अभी न न्यायपालिका में जांच हुई, न पड़ताल हुई, न आरोप साबित हुआ, न सुप्रीम कोर्ट और न्याय न्यायपालिका ने सजा दी, लेकिन बुलडोजर सरकार चला देती है। और कई मामलों में हो चुका है ये। और वो सारे मामले दलित, पिछड़े, अल्पसंख्यक विरोधी हैं जिनके घरों पर बुलडोजर चला है। और यही मामला फर्रुखाबाद में सामने आया। uttar pradesh सरकार के ऊपर इसलिए उसकी साख दांव पे लगी है कि क्या वो घोर जातिवादी और सांप्रदायिक तरीके से नियम कायदे और सरकार चला रही है? क्या उसकी पुलिस, उसके प्रशासन, उसके अधिकारी जो ये काम करके आका को खुश करना चाहते हैं, वो उसी रास्ते तो नहीं है जिस रास्ते पचास करोड़ की चोरी घर में हो जाए?
कितने अपने रिश्तेदारों को कहां कहां फ्लैट और जमीनें खरीदा दिया जाए, क्योंकि सत्ता के करीब रहेंगे तो सत्ता को खुश करना पड़ेगा, और सत्ता को खुश करना पड़ेगा तो सत्ता जो चाहेगी उससे बढ़ करके चार कदम करो। इशारे में कह दो, देखो यादवों का बस्ती उजाड़ दी, देखो मुसलमानों पर बुलडोजर चला दिया, देखो यहां पर क्या कर दिया। uttar pradesh की सरकार की साख यहां दांव पर लगी। uttar pradesh के कई इलाके ऐसी ऐसी खबरों से लगातार, अब जैसे uttar pradesh के फतेहपुर जिले में इंटर कॉलेज के एक छात्रा प्रिया मौर्य, अभी तक ये कहानी सामने आ रही है कि उसने सुसाइड कर ली। अब जरा इसको देखिए, आप राज कैसे चलाते हैं, कानून का राज कैसे होता है, इकबाल सरकार का क्या होता है। किशनपुर थाना क्षेत्र के शाहीपुर मजरे में गांव में रहने वाली राजू मौर्य की सत्रह वर्षीय बेटी प्रिया मौर्य फतेहपुर के खागा कोतवाली के शहजादपुर स्थित सरस्वती बाल विद्या मंदिर इंटर कॉलेज में बारहवीं की छात्रा थी, साइंस की विद्यार्थी थी। बहुत सीधी शरीफ जैसे विद्यार्थी होते हैं अमूमन, बस से स्कूल और घर आने जाने की प्रयोग करती थी। कई दिनों से बस का ड्राइवर उससे छेड़खानी करता था। परेशान होकर के वो स्कूल की दूसरी या तीसरी मंजिल से कूद करके आत्महत्या करने की कोशिश करती है। ये कहानी आ रही है, कूदी है कि नहीं कूदी है अब ये जांच का विषय है, क्या है कैसे है, पीछे का कहानी क्या है। बहुत देर तक खबर आई कि प्रिंसिपल जो कॉलेज प्रबंधक है उसको बचा रही है पुलिस और सरकार। ड्राइवर को भले गिरफ्तार कर लिया, लेकिन अभी पता नहीं वो गिरफ्तार हुआ कि नहीं। लोग जब फतेहपुर की सड़कों पर उतरकर प्रोटेस्ट करने गए, दौड़ा के वहां के पुलिस मारने लगी। वीडियो आई है, देखिएगा, पत्रकार जो टाई लगाए हैं उसको थप्पड़ मार रही है पुलिस, भागो यहां से। और जो पीड़िता का भाई है उसको पुलिस मार करके हटा रही है कि तुमको ज्यादा कूद रहे हो, ज्यादा नेता बन रहे हो। यानी अगर आप न्याय की बात मांगे, प्रिया मौर्य एक बच्ची जो कल को बेहतर करती, इस देश का, समाज का, अपने परिवार का भला करती, पढ़ने गई जा रही है, या उसे इस तरह से छेड़खानी।
कहां गया वो मुख्यमंत्री Yogi adityanath का बयान कि इस चौराहे पर अगर किसी शोहदे ने किसी बच्ची को छेड़ा तो अगले चौराहे पर यमराज उसका इंतजार कर रहे हैं। आंखें मटका करके, चेहरे पर छत्तीस तरह का भाव बना करके बड़ी बड़ी बातें करने से प्रदेश नहीं चलता। और भाषण की बजाय काम दिखना चाहिए। प्रिया मौर्य के परिवार वाले न्याय पाने के लिए सड़क पर उतरने को मजबूर हो रहे हैं और पुलिस क्या कर रही है? कहां गया वो यमराज? ये तो वही प्रदेश है ना जिसमें कहा गया कि बुलडोजर चलेगा। बी एच यू की छात्रा के साथ गैंग रेप के आरोपी बीजेपी के I T cell के मेंबर थे, दूसरे राज्य में जाकर वो भी वोट मांगने चले गए थे। किसी तरह से सात महीने बाद पकड़े गए, जेल हुई, बरी हो गए, किसी के पैर में गोली नहीं लगी, किसी को एनकाउंटर नहीं हुआ, किसी के घर पे बुलडोजर नहीं चला। जब uttar pradesh में ये दोनों दृश्य आमने सामने इस तरह की घटनाओं के दिखते हैं तो uttar pradesh के लोग ये सवाल पूछते हैं कि क्या भारतीय जनता पार्टी और उसकी सरकार के लिए अपराधियों की जाति देखी जाती है क्या? क्या कानून व्यवस्था का यही समीकरण और यही तरीका होना चाहिए कि वो किस तरह से करें? एक के लिए कानून कुछ और, दूसरे के लिए कानून कुछ और। अस्पतालों में दवाई नहीं, वीडियोस uttar pradesh की आ रही हैं, इन वीडियोस को आपको जरूर देखना चाहिए। अगर कोई बीमार मां है तो उसके इलाज के लिए उसका बेटा गोद में उठाकर हॉस्पिटल जा रहा है, स्ट्रेचर नहीं है उसके पास। किसी के पैर टूटा है, उसका एक्सरे कराना है, लखनऊ के हॉस्पिटल से वीडियोस आ रही हैं कि कंधे पर लाद करके मरीज को ले जाइएगा क्योंकि सरकारी अस्पताल में स्ट्रेचर तक नहीं मिलेगा। सरकार की जिम्मेदारी फिर क्या होती है? अपराध आपसे नियंत्रित हो नहीं रहा, महिलाओं के प्रति अपराध रोज बढ़ता जा रहा, किसी न किसी जगह छेड़खानी कहीं, और आंदोलन करने वाले कभी यूपी टेट के बच्चे हैं, कभी शिक्षक बनने वाले बच्चे हैं, विकलांग बच्चे uttar pradesh में जहां जहां प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हर जगह से प्रदेश की पुलिस का रवैया जो सामने आ रहा है कि वो आंदोलनकारियों के खिलाफ हो जा रही है। क्या भारतीय जनता पार्टी इस तरह से सरकार चलाने में नाकाम होगी? और मुख्यमंत्री Yogi adityanath विदेश विदेशी देशों का नाम लेकर के दिल्ली की कुर्सी सेव करने में लगे हैं क्या?
क्या मुख्यमंत्री Yogi adityanath हरियाणा में जब चुनाव प्रचार कर रहे हैं तो नूह जो दंगा हुआ हरियाणा में, उसका जो मुख्य आरोपी था वो उनके मंच पर दिख रहा है। अब ये तस्वीरें कौन से सौहार्द और सद्भावना ट्रेन चला रही हैं? सद्भावना ट्रेन चलाने, बयान याद है कि नहीं आपको? मुख्यमंत्री Yogi adityanath ने ट्रेन चलाने के लिए एक मुसलमान एक यादव का नाम लेकर के कहा था लखनऊ में, और वही काम अब मुख्यमंत्री खुलेआम कर रहे हैं। गांव गांव में नफरत फैला दी है, गांव गांव में जाति उन्माद फैला दिया है, गांव गांव में महिलाएं सुरक्षित नहीं है, बेटियां सुरक्षित नहीं है। गांव कस्बे से लेकर राजधानी तक के अस्पतालों में न दवाइयां हैं, न डॉक्टर है, न स्ट्रेचर है। और पूरे प्रदेश की पुलिस भ्रष्ट हो चुकी है क्योंकि उसके ऊपर दबाव है कि इतना पैसा यहां से इकट्ठा करो। ये बात अब मीडिया में खुलेआम आती है। भाजपा के विधायकों ने बोला है कि कमिश्नर कमिश्नरेट का नाम अब बन, बना बना देना चाहिए कमीशन रेट। बीजेपी के विधायक कह रहे हैं, चाहे वो मिर्जापुर का अपना दल का विधायक हो जो बीजेपी का सहयोगी पार्टी है, या बीजेपी का अपना विधायक हो जो कमीशन रेट का नाम लेता है। तो क्या सरकार इस तरह चलेगी Yogi adityanath जी? सवाल uttar pradesh के लोग आपसे पूछ रहे हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी वाकई इस तरीके से दलित पिछड़ा वंचित विरोधी हो चुकी है? और क्या वो अपना साध समीकरण साध पाएगी? और मुख्यमंत्री वोट मांगकर बीजेपी को जिताने में लगे हैं, और बीजेपी की सरकार uttar pradesh को हर नकारात्मक मामले में अव्वल बना चुकी है। महिलाओं के प्रति अपराध, भ्रष्टाचार, लूट, हत्या, बलात्कार, कोई ऐसी घटना नहीं है जो uttar pradesh में सुनाई न देती हो। और uttar pradesh में केवल झूठ और लूट का कारोबार चल रहा है। प्रिया प्रिया मौर्य को न्याय उसके परिवार वालों को मिल पाएगा या नहीं, और कौन किसको बचा रहा है, कौन किसको पकड़ रहा है। और ये फर्रुखाबाद के बुलडोजर, सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा रखी है कि बुलडोजर इस तरह आप नहीं चला सकते, लेकिन क्या एक ही गांव में एक ही बस्ती की एक ही कुछ लोगों का मकान अवैध जमीन पर है? क्या uttar pradesh के बाकी गांव में बाकी लोगों के मकान अवैध नहीं है? क्या घरों को तोड़ती जाएगी ऐसे बीजेपी विकास के लिए? ये अयोध्या से शुरू हुआ था। अयोध्या में भगवान के नाम पर पहले घरों को तोड़ा, लोग प्रोटेस्ट किए। फिर लखनऊ के अकबर नगर में घरों को तोड़ा, हिंदू मुसलमान हर जाति के लोगों के घरों को तोड़ा जाएगा। नंबर बस पहले बाद में आ सकता है। और भाजपा का नेता हो तो उसको कुछ नहीं होगा। अगर आप भाजपा के विधायक, पूर्व विधायक संगीत सोम जैसे हैं, तो आप किसी सरकारी अधिकारी को फोन करके हड़काइए, उल्टा पुल्टा बोलिए कि आ गया तो मैं सुधार दूंगा। और फिर भाषण में अगले दिन फिर कहे कि मीडिया में आजकल वायरल हो रही है, मैंने कहा हाँ मेरी क्लिप वायरल हो रही है, नहीं सुनेंगे तो सुनाऊंगा चप्पल लेकर। ये बीजेपी की सरकार है।
इसमें गुंडा राज शब्द न अखबार लिख रहे हैं, न टीवी चैनल पर बहस हो रही है, न मुख्यमंत्री Yogi adityanath का चेहरा दिखा करके इस्तीफा मांगा जा रहा है। घटनाएं बदस्तूर जारी हैं, बशर्ते कि आपको नजर आ रही हैं या नहीं, ये पड़ताल आपको करनी है। अपना टिप्पणी नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर ऐसे ही विश्लेषण के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।